जैपर की पाक्सा अदालत ने रामगंज में 2017 में हुए बच्चों के योन शोशन मामले में आरोपी ट्यूशन शिक्षक को आज इवन कारावास की सजा सुनाई है। अदालत ने इस मामले को गंभीर अपराद मानते हुए शिक्षक पर 50,000 रुपय का जुर्माना भी लगाया है। पीडित पक्ष की और से पैरवी करने वाले अधिवक्ता मौम्मद असलम ने बताया कि आरोपी शिक्षक ने ट्यूशन पढ़ने आने वाले 50 से अधिक बच्चों का योन शोशन कर उसकी वीडियो क्लिपिंग बना ली थी। इसमें एक जो प्राइवेट स्कूलों के अंदर पढ़ाने वाला एक टीचर रमीज राजा था जो चोटे बच्चों को अपने घर पे बुलाता था और उनको टूशन पढ़ाने के नाम पे पास कराने के नाम पे उनके मावापों से प्रवंचना करके उनको बात करके और व चार छे आठ ग्यारा बारा इकीज दो के तहित पॉसको एक के तहित और 377 और 384 के तहित आज पॉसको नंबर तीन द्वारा इस रमीज राजा को आजीवन कारवास की सज़ा दी गई है और पचास हजार रुपे जुर्माने से गंडित किया गया